नमस्ते विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर Lavleena vyas। आज हम BA पार्ट थर्ड के समाजशास्त्र के पेपर फर्स्ट समाजशास्त्रीय चिंतन या सोशियोलॉजिकल थॉट में Anthony giddens के मॉडर्निटी के कंसेप्ट पर चर्चा करेंगे। समकालीन समाजशास्त्रियों में ब्रिटिश समाजशास्त्री गिडेंस एक महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं, जो कि लगभग चौंतीस पुस्तकों और बीस लेख अब तक लगभग लिख चुके हैं। उनके, उनका स्पेशलाइजेशन आधुनिकता, वैश्वीकरण, रा, राजनीतिक समाजशास्त्र है और अन्य, और अब वो पर्यावरण पर भी काफ़ी कार्य कर रहे हैं। वे पॉलिटी प्रेस के सह संस्थापक हैं। उन्होंने अपनी पुस्तक कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ मॉडर्निटी, जो कि 1990 में प्रकाशित हुई, modernity and self identity में आधुनिकता को समझाने के लिए एक नया दृष्टिकोण दिया, जो कि सामाजिक जीवन पर आधुनिकता के प्रभाव को आधुनिकता व वैश्वीकरण और राजनीति के आपसी संबंधों के संदर्भ में देखने का का प्रयास है। गिडेंस से पहले भी मॉडर्निटी पर एक कंसेप्ट के रूप में एक विचार आने लगे थे और वो एक कंसेप्ट के रूप में सिक्सटीज़ के आसपास विकसित होने लगा था। उस समय प्रमुख तौर पर डैनियल लर्नर ने अपनी पुस्तक passing of tradition traditional society में मॉडर्निटी पर लिखा और उन्होंने मॉडर्निटी को equality, liberty, democratic values, urbanisation, expansion of education and public engagement in economic and political activities को आधुनिकता से जोड़ा। इसके अलावा एडवर्ड शील्ड्स और एलेक्स इनकल्स ने भी मॉडर्निटी के बारे में लिखा है। जब हम गिडिंग्स की ने अपनी जो पुस्तक है मॉडर्निटी में, उसमें उन्होंने मॉडर्निटी को समझाने के लिए सबसे पहले इंडिविजुअल केसेस के आधार पर उसे समझाने की कोशिश की कि कैसे परिवर्तन आ रहे हैं। उन्होंने डिवोर्स केसेस को लिया स्टडी के लिए और उन्होंने कहा कि किस तरह से डिवोर्स एक इंडिविजुअल को प्रभावित करता है, जो कि किस तरह से समाज से प्रभावित होने वाला, जो समाज में जो जिस तरह के चेंजेस आ रहे हैं, एग्जैक्टली वो जो आपकी इंडिविजुअल लाइफ है वो उससे प्रभावित हो रही है। इस तरह से उन्होंने इसे समझाने की कोशिश की और उन्होंने जो वर्ड और उन्होंने मॉडर्निटी को प्री मॉडर्निटी और हाई मॉडर्निटी ये दो कंसेप्ट दो, दो शब्दों के द्वारा उन्होंने मॉडर्निटी को समझाने की भी कोशिश की। उन्होंने कहा कि जो मॉडर्निटी है उससे पहले का जो समाज था वो प्री मॉडर्न एरिया कहलाता था जिसमें जिसमें कि जो ह्यूमन कंडक्ट है वो ट्रेडिशंस या हमारे रीति रिवाजों से प्रभावित रही। और जो मॉडर्निटी आई, जो आधुनिक समय है, उसे उन्होंने उन्होंने जो सत्तरवीं शताब्दी के बाद से जो समाज में और सोशल इंस्टीट्यूशंस में जो चेंजेस आए, वो उन्हें उन्होंने मॉडर्निटी से जोड़ा। उनके अनुसार what is modernity जो उन्होंने अपनी कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ मॉडर्निटी जो 1990 की बुक है उसमें लिखा, modernity refers to modes of social life or organization which emerged in Europe from about the 7th century onwards and which subsequently became more or less worldwide in their influence. This associates modernity with a time period with an initial geographical location, but now we look beyond modernity itself. और उन्होंने इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जो मॉडर्न इंस्टीट्यूशंस हैं वो कई कारणों से प्री मॉडर्न या प्री आधुनिक काल की संस्कृति और जीने के तरीकों को थाम देते हैं। जब जो आपका ट्रेडिशनल सिस्टम है, ट्रेडिशनल तरीका जो रहने का है, जब वो रुक जाता है, वो डिसकंटिन्यू हो जाता है, तो वो आपका मॉडर्न इंस्टीट्यूशंस के डेवलपमेंट को बताता है। जो टर्म है मॉडर्निटी, इस वो एकदम ये नहीं है कि कहीं पर कुछ रुकावट है, ये कंटिन्यूअस टर्म के रूप में उन्होंने मॉडर्निटी शब्द का प्रयोग किया है। और इस और उन्होंने इसे रिस्क से भी जोड़ा है। रिस्क और डेंजर और क्राइसिस, ये उन्होंने क्राइसिस शब्द को ज़्यादा यूज़ किया कि किस तरह से जो मॉडर्निटी है, जो आपका प्री आधुनिक काल से जब आप मॉडर्न सिचुएशंस में आते हैं तो कई तो एक तरह की जो क्राइसिस की कंटिन्यूटी होती जाती है कि आपकी सोसाइटी में रिस्क भी बढ़ते चले जाते हैं।
और उन्होंने जो मॉडर्निटी है उसे एक्सट्रीम डायनामिज्म से भी जोड़ा है कि मॉडर्निटी जो में जो टाइम और स्पेस है वो बहुत फास्ट हो गया। उन्होंने कहा कि जो समय है, जो आधुनिक काल, जो मॉडर्न मॉडर्न टाइम्स हैं, उसे उन्होंने कहा कि ये एक एक्सट्रीम डायनामिज्म को डिनोट करते हैं, जिस नाम से उन्होंने एक पुस्तक भी लिखी है रन अवे वर्ल्ड, जिसमें वो ग्लोबलाइजेशन के रेफरेंस में लिखी है, पर वो उसमें बताते हैं कि समाज किस तरह से हमारा बहुत ही ते, तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। उन्होंने इसके उन्होंने पूर्व आधुनिकता व उच्च आधुनिकता के बीच समाज में कई प्रकार के परिवर्तनों को बताया है। उन्होंने एक प्री मॉडर्निटी बताई, फिर मॉडर्निटी, फिर उन्होंने कहा लेट मॉडर्निटी। उन्होंने और इसमें वो अंतर की बातें करते हैं कि समाज में पूर्व आधुनिकता और उच्च आधुनिकता के भी समाज में कई प्रकार के परिवर्तन होते हैं, पर यह परिवर्तन मानव विकास की प्र, प्रवृत्ति को नहीं बताते। जब प्री मॉडर्निटी से समाज मॉडर्निटी की तरफ बढ़ता है तो प्रत्येक क्रिया के लिए स्पेशलाइज्ड सिस्टम, विशेषीकृत व्यवस्था बढ़ने लगती है और एक इंडिविजुअल की निर्भरता विशेषीकृत स्पेशलाइज्ड नॉलेज पर बढ़ने लगती है। इस नई टेक्नोलॉजी या प्रौद्योगिकी की के कई खतरे भी साथ के साथ बढ़ने लगते हैं, यानी वो मॉडर्निटी को रिस्क और क्राइसिस से जोड़ते हैं कि हमारी डिपेंडेंस बहुत सी विशेष स्पेशलाइज्ड एजेंसीज पर होने लगती है और जैसे जैसे समाज हाई मॉडर्निटी की ओर अग्रसर होता है तो अनिश्चितता और अनसर्टेनिटी और असुरक्षा भी बढ़ने लगती है। इस स्थिति को समझाने के लिए गिडेंस ने जुगर्नॉट शब्द का प्रयोग किया है, जो कि एक बहुत ही तेज़ी से चलने वाली विनाशकारी शक्ति से है, जो कि बिना रुके कई लोगों को सम और समूहों के जीवन में कॉन्स्टेंटली नई समस्याएँ पैदा करती रहती है। ये एक तरह का चक्र सा बन जाता है कि कुछ लोगों की समूह और लोगों के लिए कॉन्स्टेंटली समस्याएँ और क्राइसिस लाइफ में आती रहती हैं, जिसे उन्होंने ग्लोबलाइजेशन से भी जोड़ा और कहा कि जो कि अभी हमने रेफ़र किया था कि उनकी ग्लोबलाइजेशन से रिलेटेड जो बुक है रन अवे वर्ल्ड, जो 1999 में उन्होंने लिखी, उसमें कहा कि ग्लोबलाइजेशन हमारी जो है वो वैश्वीकरण जो है वो हमारी ज़िंदगी को रीशेप कर रहा है डिफरेंट तरीके से। और उन्होंने इसके साथ ही आधुनिकता के कई कई विशेषताएँ भी बताई कि जिनसे हम आधुनिकता को समझ सकते हैं, जिसमें आधुनिकता के टाइम में आपका कैपिटलिज्म बहुत बढ़ेगा। कैपिटलिज्म इसका एक पार्ट है, दूसरा उद्योगवाद, इंडस्ट्रियलिज्म, तीसरा है आपकी हर निगरानी की क्षमता बहुत बढ़ जाएगी कि आप हर जगह आपका आपकी सर्विलेंस बढ़ गई है, जो कि उन्होंने अपनी पुस्तक दी थर्ड वे में उसे डिटेल में बताया है। और उन्होंने मिलिट्री पावर पर भी लिखा है। उन्होंने कहा है कि मॉडर्न टाइम्स में जो पूरा विश्व है उसमें नेशन स्टेट पर सैन्य शक्तियों का बहुत प्रभाव रहेगा या रहता है। और इसके अलावा वो एक नए प्रकार के पूंजीवादी जो व्यवस्था जो डेवलप हो रही है, हो गई है, उस, उसमें एक नए प्रकार की क्लास स्ट्रगल भी के भी डेवलप होता है, इसके बारे में भी उन्होंने बताया। और उन्होंने आधुनिकता की डायनामिज्म पर बहुत कहा कि जो आधुनिकता है वो बहुत एक डायनामिक प्रोसेस है और बहुत ही डायनामिक है और ये समय और स्थान का जो सेपरेशन है, समय के निर्धारण का उत, का उतना महत्व नहीं है जितना महत्व आज के समाज के आधुनिक समाज में मिलता है कि मानन माननीकरण के होने से वैश्वीकरण भी हो रहा है। और इसके फलस्वरूप व्यक्ति चारों ओर से ऐसे लोगों, अधिक लोगों के साथ कम समय में मतलब बहुत से लोगों के साथ आप बहुत कम समय में संबंध या उनसे आप इंटरेक्ट कर सकते हो। तो ये जो जो फास्ट पेस ऑफ़ लाइफ है, वो आपको बहुत और आपके जो अमूर्त कांटेक्ट हैं, जिन्हें आप देख नहीं सकते, पर you have your contacts with so many people ये आपको और उन पर आपको विश्वास करना ही होता है। ये जो म्यूचुअल जो उनमें आपका फेथ होना चाहिए, ये हमारे लाइफ में वो कहते हैं कि एक तरह का रिस्क और क्राइसिस बढ़ा देता है। और ये, और यही हमारे जो उन्होंने सिंबॉलिक टोकन्स कहा कि ये हमारे जो सोशल सिस्टम है, हमारी सामाजिक व्यवस्था में अलगाव का भी कारण बनता है, क्योंकि आप जो विभिन्न प्रकार की जो टेक्नोलॉजी है, स्पेशलाइज्ड एरियाज़ हैं, उस पर आप बहुत अधिक डिपेंडेंट होते चले जाते हो। और ये जो डिपेंडेंसी है, उसके साथ साथ कई तरह की प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं। और इन्होंने मॉडर्न सोसाइटी में में जो सोशल सिस्टम है उसे इंफॉर्मेशन सोसाइटी, कंज्यूमर सोसाइटी जैसे कंसेप्ट से भी समझाने की कोशिश की है। इसके बाद हम थोड़ा सा ये देखेंगे कि मॉडर्निटी के उन्होंने जो कुछ क्राइसिस बताई हैं, जिसे जैसे कि अमूर्त व्यवस्थाओं के प्रति हमारा विश्वास बढ़ जाता है, विशेषज्ञ व्यवस्था के प्रति बद की तरफ हमारी निर्भरता बढ़ना, सामाजिकरण जो हमारा सोशलाइजेशन इस प्रकार से होने लगता है कि हम विभिन्न संगठनों जो हमें सर्विसेज देते हैं उनके लिए हम बहुत ज़्यादा निष्ठावान होने लगते हैं। और इससे क्या होता है, व्यक्तिगत व सार्वजनिक सार्वजनिक जीवन में कई तरह के रिस्क और खतरे बढ़ जाते हैं जो कि एक हमारे आधुनिकता की देन है। इस कंसेप्ट को उन्होंने जगरनॉट से जोड़ा है। जगरनॉट कि आप एक तरह की एक व्यू क्रिया में जो बहुत फास्ट चेन है चीज़ों की, जो कैसे आपको अफेक्ट करती है और आपको वो बड़े गलत तरीके से बहुत से लोगों को अफेक्ट करती है। और उन्होंने एक चीज़ और कहा कि जो मॉडर्निटी है वो अति तार्किकता, हाइपर रैशनलिटी की क्राइसिस को भी बढ़ाता है, जो कि जो इस कंसेप्ट पर बेस है कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता का जो आधार है, जो व्यवहार के नियमों में आप व्यक्तिगत स्वतंत्रता का कंसेप्ट जो लाते हैं, उससे कई बार पर्सनल लेवल पर कई तरह की क्राइसिस का हमें सामना कर करना पड़ता है। अति तार्किकता कई प्रकार के पर्सनल और पॉलिटिकल समस्याओं को भी खड़ी करती है, जो कि जो कि उन्होंने अपनी बुक इंटीमेट रिलेशंस में भी लिखी है, जो कि जो कि व्यक्ति को बहुत, जो आपके इंटीमेट, जिसमें उन्होंने कहा कि जो आपके इंटीमेट रिलेशंस है, बड़े क्लोज रिलेशंस है, उन्हें भी वो बहुत टेम्परेरी बना देता है और हित प्रधान बना देता है। जैसा कि हमने शुरू में कहा था, जो डिवोर्स केसेस का उन्होंने एनालिसिस किया, तो मेरे ख्याल से ये उसी से वो अर्थ लगाते हैं कि वो आपके जो इंटीमेट रिलेशंस, फैमिली रिलेशंस, जो आपकी बेसिक आपकी रिलेशनशिप्स है, पेरेंट्स, चिल्ड्रन, हस्बैंड वाइफ, इन सबको भी वो बड़ा टेम्परेरी बनाकर बहुत ज़्यादा हित प्रधान बना देता है कि अब आप हर चीज़ को तोल कर कि what is right what is wrong, आप इन चीज़ों के आधार पर बनाने लगते हो जो कि पर्सनली आपको कई तरह की प्रॉब्लम्स खड़ी कर सकता है और प्रॉब्लम्स देता है। जैसे कि गिडिंग्स ने 1992 में अपनी पुस्तक ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ़ इंटीमेसी में विस्तार से बताया है। गिडिंस ने आधुनिकता को एक जोखिम भरी संस्कृति या रिस्क कल्चर भी कहा है, जो कि इंडस्ट्रियल सोसाइटीज से जुड़ा हुआ रिस्क फैक्टर का अंदाज़ा, वो कहते हैं कि जो कि इंडस्ट्रियल सोसाइटीज़ से जुड़े हुए जो रिस्क फैक्टर हैं, उसका हम लोग अंदाज भी नहीं लगा सकते कि किस तरह से मॉडर्निटी हमारे रिस्क या क्राइसिस हमारी हमारी लाइफ में ला रही है। इस संबंध में उन्होंने अल्रिच बेक को, का समर्थन करते हुए एक जो राइटर हैं, उनका समर्थन किया और उन्होंने कहा कि जो हाइपर ग्लोबलाइजेशन है, वो समाज में स्ट्रक्चरल और इंस्टीट्यूशनल तनावों में वृद्धि करता है। ये इस, बस, और तो उन्होंने इस तरह से मॉडर्निटी पर अपने विचार रखे। Thank you, आप लोगों ने मुझे सुना।